सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रियलमी और ओप्पो की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स जो आपको मिलते हैं तेरह हज़ार के बजट में। रियलमी का सिक्स आई और ओप्पो का A53। A53 अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। दोनों का रेट भी सेम है तेरह हज़ार। बाकी दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक सॉफ्टवेयर के बारे में बताना चाहता हूँ जो कि है वंडरशेयर की तरफ से वंडरशेयर का डॉक्टर फोन। इस सॉफ्टवेयर के जरिए आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन का डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी एंड्रॉयड मोबाइल पर। इसी के साथ एंड्रॉयड से आईओएस में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आईओएस से एंड्रॉयड में भी। तो ये फीचर इसका बहुत ज़्यादा बढ़िया है। आपका सारा data, contacts, messages, videos etcetera transfer हो जाएगा। डॉक्टर फ़ोन सॉफ्टवेयर ऑलमोस्ट सभी एंड्रॉयड मोबाइल्स को सपोर्ट करता है और आईओएस को भी। इस सॉफ्टवेयर का लिंक मैंने दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। आपको डेटा ट्रांसफ़र करना हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, देखते हैं अगर आप तेरह हज़ार खर्च करते हैं तो Realme 6i के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है ये कवर जिसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जो मेरे पास है ब्लैक कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये व्हाइट कलर में डेटा केबल। इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और अच्छी चीज़ ये है दोस्तों इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में काफ़ी हैवी चार्जर। इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अब अच्छी चीज़ ये है इसके अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। चार्जर इसके साथ आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। अब ये सारा सामान दिया गया है Realme 6i के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको बहुत अच्छे ही दिए गए हैं इस मोबाइल के साथ। चलिए देखते हैं अगर आप तेरह हज़ार रुपये ओप्पो के A53 पे खर्च करते हैं तो इतने ही पैसों में आपको इसके साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इसमें आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जो मेरे पास है वाइट कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं एक बॉक्स के अंदर आपको पीछे की तरफ लगा हुआ मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद आपको दिया गया है ये simple transparent back cover, quality इसकी भी काफ़ी अच्छी है। एक मिल जाती है डेटा केबल वाइट कलर में, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं और इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। लेकिन दोस्तों क्वालिटी वाइज ज़्यादा बेटर डेटा केबल आपको दी गई है Realme 6i के साथ ही। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में काफ़ी बड़ा चार्जर, इसकी भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके अंदर भी दोस्तों आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो दोनों मोबाइल्स के साथ आपको फास्ट चार्जर दिया गया है। बाकी दोस्तों क्वालिटी वाइज अगर देखा जाए तो बिल्ड क्वालिटी आपको Realme 6i के चार्जर की इससे और ज़्यादा अच्छी दी गई है। इसी के साथ डेटा केबल की भी क्वालिटी आपको सिक्स आई के साथ ही ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो वैसे तो दोनों मोबाइल्स के साथ आपको लगभग एक जैसे ही सामान दिया गया है बॉक्स के अंदर, लेकिन क्वालिटी वाइज और ज़्यादा बेटर है रियलमी का six I Oppo A53 से। इस चीज़ में सिक्स आई और ज़्यादा बेटर है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का ही डिज़ाइन दिया गया है।
तो दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पे स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा आसानी से आ जाते हैं। क्वालिटी वाइज दोनों मोबाइल्स के डिज़ाइन में मुझे कमी लगी, बाकी लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों का ही बहुत ज़्यादा अच्छा है। बहुत ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन मिल जाता है, आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पर बहुत बढ़िया लग रही है। ओप्पो के A53 का एक्चुअल कलर आप देख सकते हैं दोस्तों, व्हाइट कलर के साथ साथ कुछ इस तरीके के कलर्स के इफेक्ट देखने को मिलते हैं। सिल्वर कलर भी है व्हाइट के साथ, जो काफ़ी अच्छा लगता है। सिक्स आई का ब्लैक कलर आप देख सकते हैं, ब्लैक कलर के साथ कुछ इस तरीके का शेड दिया गया है। बाकी दोस्तों लुक वाइज तो दोनों के ही डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो सिक्स आई में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है सोलह मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको रियलमी के सिक्स आई में काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल में नहीं दिया गया। बाकी दोस्तों वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के A53 में आपको पीछे की तरफ तीन ही कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा भी सोलह मेगापिक्सल का है। रेट के हिसाब से मुझे कैमरे की परफॉर्मेंस ओप्पो के A53 में नॉर्मल लगी। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पर ही दिया गया है बीच में। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा मिल जाता है Realme 6i का ही। कैमरे को लेकर Realme 6i और ज़्यादा अच्छा है ओप्पो के A53 से। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो इन दोनों मोबाइल्स में Realme 6i ही ज़्यादा अच्छा है। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन को लेकर मुझे दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.5 इंचज़ का। दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है। डिस्प्ले साइज़ में दोनों एक जैसे हैं। सिक्स आई के अंदर आपको I P S full H D plus display मिलती है, लेकिन ओप्पो में ये कमी है, इसके अंदर आपको I P S H D plus display दी गई है। तो ये ओप्पो के अंदर कमी है जो आपको Realme 6i में नहीं मिलती। फिर भी डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कौन सा मोबाइल ज़्यादा अच्छा है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस दोनों ही मोबाइल्स में आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है और दोस्तों एक खूबी और सेम है, दोनों के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। तो जब आप ऐसे ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं दोनों में तो आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है। ये खूबी भी आपको दोनों में दी गई है। दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन भी डिस्प्ले का दोनों में बिल्कुल सेम दिया गया है, पंच होल कैमरे वाला और लेफ्ट साइड पर कैमरा मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर ही। इसी के साथ डिस्प्ले का डिज़ाइन अगर आप देखेंगे एजिस बेजल्स वो भी लगभग बराबर ही दिए गए हैं। ब्राइटनेस भी आपको दोनों डिस्प्ले के अंदर लगभग एक जैसी ही मिल जाती है, ज़्यादा खास फर्क मुझे देखने को नहीं मिला। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर बस इतना फ़र्क है, full H D plus display है Realme 6i में, तो ये और थोड़ा बेटर ही है ओप्पो के A53 से। इसके अलावा लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है और वॉल्यूम के बटन्स। सिम की ट्रे दोनों में ऐसी मिलती है, आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है बिल्कुल सेम जगह पर।
राइट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ दोनों में पावर के बटन दिए गए हैं, लेकिन Realme 6i में आपको पावर के बटन के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, ओप्पो की तरह बैक पैनल पे नहीं मिलता। तो इस चीज़ का फ़र्क है इन दोनों मोबाइल्स में। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में बिल्कुल प्लेन डिज़ाइन है, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। अब रेट भी दोनों का सेम है तेरह हज़ार और दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। और चौंसठ जी बी में से आपको रियलमी के सिक्स आई में मिलती है इक्यावन जी बी के आसपास, ओप्पो के A53 में आपको दी गई है उनचास जी बी के आसपास। तो तकरीबन आपको दो जी बी और ज़्यादा फ्री मिल जाती है सिक्स आई के अंदर। ये मोबाइल और ज़्यादा बेटर है Oppo A53 से इस चीज़ को लेकर भी। इसी के साथ दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड टेन। ये खूबी आपको दोनों में मिल जाती है। बात करो दोस्तों बैटरी के बारे में तो सिक्स आई के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार तीन सौ एम एच की। इसके अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है, लेकिन और भी ज़्यादा आपको बढ़िया मिल जाता है ओप्पो का A53। इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको और ज़्यादा बेटर दिया गया है ओप्पो का A53 बैटरी को लेकर। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो ओप्पो के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 460 प्रोसेसर और सिक्स आई के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी नाइन्टी डी प्रोसेसर। अब देखिए अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, तो इन दोनों मोबाइल्स में सिक्स आई ही बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर आपको प्रोसेसर बहुत ज़्यादा अच्छा दिया गया है ओप्पो से। हैवी यूज़ के अंदर आपको सिक्स आई में कम दिक्कत देखने को मिलेगी ओप्पो के कंपेरिजन में। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको ओप्पो पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो अगर आपको अच्छी डिस्प्ले चाहिए तो डिस्प्ले के अंदर लगभग दोनों एक जैसे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं, लेकिन और ज़्यादा बेटर है रियलमी का सिक्स आई। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप सिक्स आई खरीदिएगा इन दोनों मोबाइल्स में अच्छी डिस्प्ले के लिए। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर ज़्यादा, आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो भी आप सिक्स आई ही खरीदिएगा। यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा अच्छी परफॉर्मेंस के लिए इन दोनों मोबाइल्स में। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी के अंदर Oppo A53 ज़्यादा बेटर है। अच्छी बैटरी के लिए आप ओप्पो खरीदिएगा। और दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन के अंदर दोनों अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। इस चीज़ को लेकर ये आपकी पसंद की बात है कि आपको इन दोनों में से किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। Realme 6i भी आपको व्हाइट कलर में मिलता है, मैंने उसके ऊपर भी कई वीडियोस बनाई हैं, आप देख सकते हैं चैनल में जाके। तो अगर आपको व्हाइट कलर ही पसंद आ रहा है ओप्पो के A53 का, तो इसी तरीके का कलर आपको Realme 6i का भी मिल जाता है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो आप सिक्स आई ही खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब दोस्तों देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर तो दोनों अच्छे हैं, लेकिन डिज़ाइन के अलावा ओप्पो के अंदर आपको एक चीज़ अच्छी मिलती है जो कि है इसकी बैटरी। अगर आपको बैटरी की वजह से ही मोबाइल लेना है, आप बैटरी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, तो, तो आपके लिए ओप्पो का A53 अच्छा रहेगा। लेकिन आपको तीन खूबियाँ ज़्यादा मिलती हैं सिक्स आई के अंदर, ज़्यादा अच्छा कैमरा, ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर और ज़्यादा बेटर डिस्प्ले। तो ज़्यादा खूबी आपको मिलती है सिक्स आई में ही। इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बेटर सिक्स आई ही है। मैं आपसे यही कहूँगा अगर हो सके तो सिक्स आई ले लीजिएगा, लेकिन अगर आप बैटरी के साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते तो आप Oppo A53 भी ले सकते हैं। बाकी दोस्तों मुझे इन दोनों मोबाइल्स में सिक्स आई ही ज़्यादा पसंद आया, और हो सके तो आप इसका वाइट कलर खरीदिएगा, ब्लैक से वो ज़्यादा बेटर है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा।
वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।